Hello everyone, greetings from Dr Rashmi's homoeopathy. Friends, आज हम बात करेंगे किडनी सिस्ट के बारे में। किडनी में सिस्ट यानी किडनी में रसौली होने के क्या कारण होते हैं। अगर आपको पता चलता है कि आपकी किडनी में सिस्ट हैं तो आपको क्या करना चाहिए, साथ के साथ किडनी में सिस्ट होने के कारण क्या हैं, बिना स्कैन कराए आपके लक्षणों का कैसे पता कर सकते हैं, और साथ के साथ इम्पॉर्टेंट होम्योपैथिक मेडिसिन जो बिना किसी सर्जरी के सिस्ट को ख़त्म करने के लिए इम्पॉर्टेंट है। तो आज की वीडियो में हम पूरी डिटेल में जानेंगे किडनी सिस्ट के बारे में। सबसे पहले हम बात करते हैं कि किडनी सिस्ट क्या होते हैं। तो सिस्ट मतलब पानी भरे छोटे-छोटे से एक स्ट्रक्चर होते हैं, आप उसको बोल सकते हैं, जिसमें ज़रूरी नहीं है कि पानी हो, हो सकता है कई बार उसमें फ्लूइड होता है, कई बार उसमें ब्लड होता है, कई बार उसमें पस हो सकता है। तो कई तरह के सिस्ट होते हैं जो कि हमारी बॉडी के किसी भी पार्ट में किसी भी रीज़न से हो सकते हैं। जो किडनी के सिस्ट होते हैं, जब किसी पेशेंट को पता लगता है कि उसकी किडनी में सिस्ट हो गए हैं, तब वो परेशान हो जाता है। ज़्यादातर लोग जिनको सिस्ट होते हैं लेकिन उनको पता नहीं रहता है, उनको आराम से सब कुछ सही चल रहा होता है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है, लेकिन जैसे ही पता लगता है सारी प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है। तो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें कि जो किडनी सिस्ट होते हैं ये बहुत ही ज़्यादा कॉमन होते हैं। हम सबको किडनी सिस्ट हो सकते हैं, जिन्होंने स्कैन कराया है उनको पता लग जाता है, जिन्होंने नहीं स्कैन कराया उसको नहीं पता लगता है। लेकिन जो किडनी सिस्ट होते हैं they are very very common, और 50 इयर्स के बाद ये जो सिस्ट की प्रॉब्लम होती है ज़्यादातर लोगों को होती ही है। तो 50 इयर्स के बाद 50% लोगों में किडनी सिस्ट की प्रॉब्लम हो सकती है। लेकिन ये जो सिस्ट होते हैं, ज़रूरी नहीं है कि अगर आपको सिस्ट हो गए हैं तब आप उनका इलाज ही लें। कौन सी कंडीशन में उनका इलाज लेना है, कौन सी कंडीशन में उनके इलाज के लिए वेट करना है, ये हम सब जानेंगे इस वीडियो में। पहले हम बात कर लेते हैं कि जो किडनी सिस्ट होते हैं उनके कारण क्या होते हैं। तो फ्रेंड, जो किडनी सिस्ट होते हैं इनके होने का कोई एग्जैक्ट कारण नहीं है। बहुत सारी थ्योरीज, बहुत सारे हाइपोथेसिस बताए गए हैं इसके बारे में। जैसे कि कई बार जो किडनी के यूनिट्स होते हैं जिसको हम नेफ्रॉन्स बोलते हैं, उसकी जो ट्यूब्स होती हैं वो स्वेल हो जाती हैं over a period of time, बाद में वहाँ से निकल जाती हैं, डिटैच हो जाती हैं और एक अलग स्ट्रक्चर की तरह वहाँ पर डेवलप हो रही होती हैं। कई और थ्योरीज भी दी हैं, जैसे कि एक थ्योरी है जिसमें नेफ्रॉन्स के अंदर अलग अलग लाइंस बन जाती हैं, उसके बाद उसमें आ, ये सिस्ट की प्रॉब्लम हो जाती है, बट शॉर्ट शॉर्ट क्या रीज़न है वो पता नहीं है। इसके अलावा जो किडनी सिस्ट होते हैं वो एज के साथ डेवलप होते हैं, आ, मतलब थर्टी टू फिफ्टी ईयर्स में कम लोगों में होते हैं, लेकिन फिफ्टी टू सेवेंटी ईयर्स में फिफ्टी परसेंट लोगों में हो जाते हैं। हेरिडिटी, हेरिडिटी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो रोल प्ले करती है किडनी सिस्ट को डेवलप होने में।
इसके अलावा जिन लोगों का ब्लड प्रेशर हाई रहता है, हम सभी जानते हैं कि हाई ब्लड प्रेशर का किडनी पे ज़रूर असर पड़ता है, तो सिस्ट होने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। अब हम जान लेते हैं किडनी सिस्ट होने के सिम्टम्स क्या होते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम यही है कि जो किडनी सिस्ट होती है इसके सिम्टम्स ही नहीं होते हैं। बहुत ही कम लोगों में इसके सिम्टम देखने को मिलते हैं और अगर ये सिम्टम नहीं शो कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, आपको कुछ भी नहीं करना होता है। कई लोगों में थोड़े सिम्टम्स आने लगते हैं, जैसे कि जो किडनी का जो सिस्ट है उसके साइज़ बढ़ने लग सकती है और जो आसपास के स्ट्रक्चर्स है उस पर प्रेशर डालने लगती है। कई बार जो किडनी सिस्ट का जो साइज़ होता है एक टेनिस बॉल के जैसा भी हो जाता है। उस केस में क्योंकि वो एग्जर्शन करने लग जाएगा, दूसरे ऑर्गन्स को अफेक्ट करने लग जाएगा, किडनी के फंक्शन को अफेक्ट करने लग जाएगा, तब वहाँ पर इसका ट्रीटमेंट लेना ज़रूरी रहेगा। इसके अलावा जिन लोगों को सिस्ट की प्रॉब्लम होती है उनको बार बार ऐसा लगेगा कि उनको वॉशरूम जाना है, उनको जाना है और हमेशा एक अर्जेंसी बनी रहती है, तो लगातार उनको जाने की फीलिंग आ रही होती है, पूरी तरह से एम्प्टी नहीं हुआ है ब्लैडर, ये फीलिंग आ रही होती है, तो ये सारे सिम्टम भी देखने को मिलते हैं। इसके अलावा अगर जो सिस्ट है उसमें और प्रॉब्लम थोड़ी एग्रेवेट हो जाती है, थोड़ी कॉम्प्लिकेट हो जाती है, तो यूरिन के कलर को अफेक्ट कर सकती है। यूरिन बार बार आने के साथ साथ में यूरिन का कलर चेंज हो सकता है, यूरिन में ब्लड आ सकता है, बहुत ज़्यादा जलन के साथ जो है यूरिन पास हो सकती है। और उसके अलावा बैकएक एक बहुत कॉमन समस्या देखी जाती है सिस्ट के केस में। लगातार आपका जो, क्योंकि जो हमारा किडनी है वो रेट्रोपेरिटोनियल होता है, पिछले भाग में होता है, तो लो बैक पेन की समस्या काफ़ी हद तक देखी जाती है सिस्ट के केसेस में। तो फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं जो किडनी सिस्ट होते हैं ये कितने टाइप के होते हैं और कौन से टाइप में क्या ट्रीटमेंट लिया जाना चाहिए। तो एक बहुत अच्छी बात आजकल के पेशेंट्स में देखने को मिलती है कि जस्ट वो दवाइयाँ लिया और खाए जा रहे हैं, वो चीज़ें नहीं हैं, वो हर चीज़ अपनी बीमारी के बारे में समझना चाहते हैं। तो इसी तरह से मैं किडनी सिस्ट के बारे में बताना चाहूँगी कि जो हमारी किडनी होती है उसमें दो तरह के सिस्ट डेवलप हो सकते हैं। एक होते हैं सिंपल सिस्ट और दूसरा होता है पॉलीसिस्टिक किडनी डिजीज़, PKD जिसको हम बोलते हैं। जो PKD होती है उसके बारे में हम सेपरेटली एक अलग वीडियो में बात करेंगे, पूरी डिटेल्स में डिस्कस करेंगे हम। तो थोड़ा सा मैं बताना चाहती हूँ कि जो PKD होता है that is a autosomal disorder. उसमें क्या होता है कि अगर आपके पेरेंट्स में ये प्रॉब्लम है तो डेफिनेटली आपको ये प्रॉब्लम आती है। ऑटोजोमल का मतलब होता है कि आपके क्रोमोसोम्स में वो है, और डोमिनेंट का मतलब होता है कि अगर आपके एक भी पेरेंट में ये प्रॉब्लम देखी जाती है तो बच्चे में 50% चांसेस होते हैं कि उसको PKD की प्रॉब्लम रहती है। बाकी की डिटेल्स हम दूसरे वीडियो पर डिस्कस करेंगे। अब हम बात कर लेते हैं सिंपल सिस्ट की। जो सिंपल सिस्ट होते हैं वो बिल्कुल छोटे से स्ट्रक्चर्स होते हैं जो आपकी किडनी में चाहे एक साइड में, चाहे दूसरे साइड में, या दोनों साइड में, या एक ही साइड में कई सारे अलग-अलग हो सकते हैं। जो सिंपल सिस्ट होते हैं यूजली किसी तरह के सिम्टम्स वो नहीं बढ़ाते हैं, कोई ज़्यादा परेशानी नहीं करते हैं। आप इनको बिना ट्रीटमेंट लिए भी लंबे समय तक छोड़ सकते हैं।
टाइम टाइम पर आप अपने इन्वेस्टिगेशन करा करके, स्कैनिंग करा करके उसकी ग्रोथ को मॉनिटर कर सकते हैं कि उसका साइज़ तो नहीं बढ़ रहा है। अदरवाइज़ अगर वो डॉर्मेंट पड़ा हुआ है, कोई साइज़ में नहीं प्रॉब्लम हो रही, बढ़ नहीं रहा है, तब आपको किसी भी तरह के ट्रीटमेंट की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा फ्रेंड्स, कई बार ऐसा होता है कि जो सिस्ट होता है वो इन्फेक्टेड हो जाता है, उसमें किसी तरह का इन्फेक्शन हो जाएगा तो ब्लड आ सकता है, ब्लड से फिल हो सकता है, वो उसमें पस हो सकता है। उस केस में भी आपको ट्रीटमेंट लेना ज़रूरी रहेगा। तो फ्रेंड्स, अब हम बात कर लेते हैं कि इन्वेस्टिगेशंस क्या-क्या होनी चाहिए। तो इन्वेस्टिगेशन का जो सबसे प्राइमरी होता है वो अल्ट्रासाउंड होता है। तो किडनी रीजन का आपको अल्ट्रासाउंड कराना पड़ सकता है और साथ के साथ किडनी फंक्शन टेस्ट भी आपको देखना होता है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि जो सिस्ट होते हैं उससे आपके जो किडनी फंक्शन टेस्ट होते हैं वो अफेक्टेड हो रहे होते हैं। अदरवाइज मोस्टली नहीं होता है, लेकिन एक प्रिकॉशनरी मेजर से आप इस टेस्ट को करा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अब हम बात कर लेते हैं इसके मैनेजमेंट की। तो फ्रेंड्स, जितने भी प्रॉब्लम होती है किडनी से रिलेटेड, उसमें यही देखा जाता है कि जितना कम से कम हम मेडिसिन को कंज्यूम करते हैं उतना अच्छा रहता है, क्योंकि सभी मेडिसिन का जो लोड होता है वो किडनीज़ के ऊपर जाता है और इन दैट केस की किडनीज़ ऑलरेडी सफ़र कर रही हैं तो उसमें मिनिमम मेडिसिन का हमको फॉर्मूला रखना होता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो कॉजेज़ हैं उनको देखना है कि हाई बीपी अगर आपको है और उसके साथ में आपको सिस्ट की प्रॉब्लम हो रही है या किडनी का कोई भी इश्यूज आपको आ रहा है तो आपको क्या-क्या चीज़ें नहीं खानी है। आपको शुगर कम कर देना है, आपको ज़्यादा से ज़्यादा जो फाइबर वाली चीज़ें हैं, कई बार हम बहुत ज़्यादा फाइबर लेने लगते हैं कि पेट अच्छा रहेगा, डाइजेशन अच्छा रहेगा, तो फाइबर वाली चीज़ें भी कम रखनी, क्योंकि जितने ज़्यादा फाइबर रहेगा उसमें सोडियम और पोटेशियम ज़्यादा रहेगा। इसके अलावा बनाना, यानी बनाना में बहुत ज़्यादा फास्फोरस होता है तो उसको भी आपको कम से कम लेना चाहिए। और अगर आप स्मोकिंग करते हैं, अल्कोहल लेते हैं, तो डेफिनेटली उसको बंद कर देना चाहिए। तो फ्रेंड्स, अब हम जान लेते हैं कॉम्प्लिकेशंस के बारे में कि किडनी सिस्ट की कॉम्प्लिकेशन क्या हो सकती है। तो क्योंकि जो किडनी सिस्ट होते हैं मोस्टली डोमिनेंट होते हैं, बट इन सम केसेस जो ये सिस्ट होते हैं ये रप्चर हो सकते हैं, ये आपके हाई बीपी को राइज कर सकते हैं। अगर आपको पहले से हाई बीपी नहीं रहा है तो सिस्ट के कारण भी आपको हाई बीपी हो सकता है। इसके अलावा आपको यूरिन में कुछ इश्यूज हो सकते हैं, यूरिन में जलन हो सकती है या यूरिन में यूरिन का कलर चेंज हो सकता है। तो ये सारी कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं अगर आपको लंबे समय तक आपको सिस्ट बना हुआ है और उसका साइज़ बढ़ रहा है। अगर वह डॉर्मेंट पड़ा हुआ, साइज़ नहीं बढ़ रहा, तो डेफिनेटली आपको कोई भी सिम्टम्स नहीं आएंगे। अब हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट होम्योपैथिक मेडिसिन की। तो फ्रेंड्स, जो होम्योपैथिक मेडिसिन होती हैं, ऑल दो ये किडनीज़ के ऊपर बहुत अच्छा असर दिखाती है, लेकिन किडनीज़ का कोई भी लोड नहीं बढ़ता है। ऐसा नहीं है कि जो होम्योपैथिक मेडिसिन हैं इनको लेने से किडनी का फंक्शन बढ़ जाएगा, किडनी को ज़्यादा काम करना पड़ जाएगा बॉडी से इसको एलिमिनेट करने के लिए। तो कुछ इंपॉर्टेंट मेडिसिन के बारे में बात करते हैं जो कि पॉलिप के केसेस में बहुत अच्छा काम करती है।
पहली दवा की बात करते हैं तो पहली दवा जो कि हर तरह के सिस्ट में बहुत उपयोगी है वो है एपिस मेलिफिका। एपिस मेलिफिका एक ऐसी मेडिसिन है जिसमें आपको पेन होते हैं, आपको जलन होती है और जो पेन होता है एक स्पेशल टाइप का पेन होता है, स्टिंगिंग जैसा पेन होता है, जैसे लगता है सुइयां से चुभ रही हैं या मधुमक्खी के काटने पे जिस तरह का दर्द होता है उस तरह का दर्द इसमें होता है। इसमें फेस पे स्वेलिंग भी आ सकती है, आपके जो चेहरा है इसमें ड्रॉप्सी जैसा फीलिंग हो सकती है, स्पेशली आईज़ के पास एक सूजन जैसी महसूस हो सकती है। तो एपिस मेलिफिका नेफ्रोटिक सिंड्रोम में भी बहुत अच्छा काम करती है और इसी तरह से ये सिस्ट के केसेस में भी अच्छा काम करती है। तो अगर किसी को ऐसी प्रॉब्लम्स होती है जिसमें स्वेलिंग रह रही है, साथ में सिस्ट है पड़ा हुआ, तो सिस्ट को गलाने के लिए एपिस मेलिफिका थर्टी पोटेंसी में ली जा सकती है। नेक्स्ट दवा की बात करते हैं तो नेक्स्ट दवा है हेलीबोरस। फ्रेंड्स, जो हेलीबोरस दवा है ये बच्चों के अंदर अगर सिस्ट रहते हैं उसमें भी बहुत अच्छा काम करती है। साथ के साथ इसमें देखना ये होता है कि जो पेशेंट है उसका जो यूरिन है बहुत ज़्यादा डार्क कलर्ड हो गया है, ब्लडी यूरिन हो गया है और साथ में जो यूरिन है वो कॉफ़ी लाइक जैसे कलर होते हैं, डार्क कलर होते हैं, ब्लैकिश कलर होते हैं, वैसा कलर इसमें आता है हेलीबोरस के केस में। जो यूरिन है वो काफ़ी कम मात्रा में रिलीज़ होता है, काफ़ी कम, बार बार उसको अर्ज होगी जाने की, लेकिन वो जब जाएगा तो उसको फ्लो बहुत कम होगा और जो होगा वो भी बहुत डार्क कलर का होता है। तो ऐसे सिम्टम्स में हम हेलीबोरस दे सकते हैं और अगेन इसको थर्टी पोटेंसी से स्टार्ट किया जा सकता है। नेक्स्ट एक दवा की बात करते हैं वो है लाइकोपोडियम। लाइकोपोडियम उन लोगों के लिए बहुत सूटेबल मेडिसिन है जिनको किडनी सिस्ट की प्रॉब्लम के साथ साथ किडनी स्टोन की भी प्रॉब्लम रहती है। तो अगर आपको स्टोन की प्रॉब्लम रही है और साथ के साथ रिकरेंट स्टोन की प्रॉब्लम रहती है, मतलब आज के चार पाँच साल पहले आपने ऑपरेट कराया, फिर देखा कि फिर से आपको स्टोन्स बन गए हैं, स्पेशली यूरिक एसिड के स्टोन्स अगर आपको बन रहे हैं, जॉइंट्स में भी पेन रहता है और आपका यूरिक एसिड बढ़ा हुआ रहता है, तो ऐसे केसेस में lycopodium in thirty potency can be given. इसके अलावा एक मेडिसिन की बात करेंगे वो है कैंथेरिस। कैंथेरिस में सबसे इंपॉर्टेंट होता है पेन। अगर आपके जो सिस्ट हैं वो आपको प्रॉब्लम क्रिएट करने लग गए हैं, बहुत ज़्यादा टेनिस्मस होने लग गया है, जलन के साथ यूरिन पास होता है और यूरिन पास करने के समय पेशेंट फ्लो में नहीं पास कर सकता है, सिर्फ drop by drop urine pass होता है, बहुत ज़्यादा जैसा लगता है कि आग जैसी निकल रही हो, स्काल्डिंग पेन अगर होता है तो ऐसे केसेस में कैंथेरिस दिया जा सकता है। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर क्रिएटिनिन बढ़ा हुआ है तो उनके केसेस में हम ईल सीरम देते हैं। क्रिएटिनिन आपके शरीर में किसी भी कारण से बढ़ा हुआ हो तो उसमें हम ईल सीरम देते हैं, जिसका दूसरा नाम होता है सीरम एंगुनेल। इस दवा को भी आप ले सकते हैं और इसको थर्टी पोटेंसी में लिया जा सकता है। तो ये कुछ मेडिसिन हैं जिसको आप किडनी सिस्ट के केसेस में ले सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स एक बात आपको ध्यान रखना है कि अगर आपको डायग्नोज होता है कि किडनी सिस्ट है तो आपको घबराना बिल्कुल नहीं है। सिर्फ आप छः छः महीने पर अपना अल्ट्रासाउंड कराते रह सकते हैं। अगर किडनी के जो सिस्ट का साइज़ है वो वैसा ही है या रिग्रेस हो रहा है तो डेफिनेटली आपको ट्रीटमेंट नहीं लेना है। ट्रीटमेंट आपको तभी लेना है जब आपको प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहा हो या जो सिस्ट है उसका साइज़ तेज़ी से बढ़ रहा हो। अदरवाइज ये सिस्ट होते हैं अपने आप कई बार ख़त्म हो जाते हैं या लाइफ लॉन्ग पड़े रहते हैं, लेकिन आपको कोई भी परेशानी क्रिएट नहीं करते हैं।
तो ये सारी इन्फॉर्मेशन थी किडनी सिस्ट के बारे में, उसके कारणों के बारे में, उसके सिम्टम्स के बारे में और उसके homeopathic treatment के बारे में। आई होप कि ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। फ्रेंड्स, अगर आप मुझसे डायरेक्टली बात करना चाहते हैं, अपनी किसी से बीमारी से रिलेटेड मुझसे डिस्कस करना चाहते हैं, तो कॉल मी फॉर ऐप का यूज़ कर सकते हैं, जिसकी बाकी की डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में दी हुई हैं। अदरवाइज अगर अपना पर्सनलाइज कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो क्लिनिक के नंबर seven zero one seven double nine one nine four zero पर व्हाट्सएप करके अपना पर्सनल अपॉइंटमेंट मेरे साथ बुक कर सकते हैं। Wishing a very good health. Thanks for watching.